बिग बॉस के घर में बन चुका है बहुत ही गर्मा गर्मी वाला माहौल। एक बहुत बड़ा झगड़ा अभी अभी जस्ट हुआ है और ये झगड़ा किसका हुआ है और क्यों हुआ है चलिए आपको बताती हूँ, लेकिन उससे पहले स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल क्रिस क्रॉस में। मैं हूं अदिति शर्मा और हाजिर हूं आपके सामने लेटेस्ट अपडेट लेकर। तो Pratik Sehajpal, आप देख रहे हैं कि जब से एंट्री हुई है तब से चुपचाप नहीं बैठे हैं, कुछ ना कुछ कर ही रहे हैं। कहीं कहीं उनका जो पॉइंट है वो सही भी है। अभी फिलहाल जो जैसा लाइव में दिख रहा है कि पॉइंट सही रख रहे हैं, लेकिन रखने का तरीका थोड़ा सा गलत है, क्योंकि खुद ही शायद बहुत ज्यादा इरिटेट हो जाते हैं और एकदम से उनका क्विक रिएक्शन आता है हर चीज पर, जिसकी वजह से अब लोग उनसे बहुत इरिटेट हो रहे हैं। और अगर प्रतीक जो है कुछ सही बात भी कह रहे हैं तो फिर भी जो है शामत आ रही है प्रतीक की। कुछ ऐसा माहौल घर में बना हुआ है और अभी एक बहुत बड़ा झगड़ा उनका हो गया है। बात कुछ यूं चल रही थी कि घर में खाना बच रहा है, अभी तेरह लोग हैं और राशनिंग फिलहाल नहीं की गई है। जो जैसे बना रहे हैं खाना, जिस जिसको जो काम डिवाइड किया गया है तो उस हिसाब से लोग खाना बना रहे हैं, लेकिन अभी अंदाजा नहीं लगा पा रहे हैं कि खाना कितना बनाएं। तो उस हिसाब से उस पर बातचीत चल रही थी कि खाना जो आज का खाना है वो आज ही खत्म हो जाए तो अच्छा है, जिस पर प्रतीक ने कहा कि आज का खाना आज ही खत्म हो जाए तो उस हिसाब से बनाओ, नहीं तो हमें आगे जो है प्रॉब्लम आ सकती है और राशनिंग करनी पड़ेगी। लेकिन उस पर जो है एकदम से दिव्या और Shamita Shetty का एकदम से रिएक्शन आया और वो एकदम से चिल्लाने लगी कि तुम कौन होते हो ये बताने वाले, और हर जगह पर तुम टोकते हो, हर चीज में तुम्हारे को उंगली करनी है। तो शमिता जो है बहुत ज्यादा लाउड हो गई, उसके बाद दिव्या भी बहुत ज्यादा लाउड हो गई। और फिर जब ये दोनों लाउड हो ही चुके थे तो ऑब्वियस था कि अब प्रतीक तो लाउड होने ही थे और इनके बीच में बहुत ज्यादा जो है वो कहा सुनी हुई। साथ में बाकी घर वाले भी अपनी अपनी रोटियां सेकने के लिए उसमें आ गए और करण बीच में आकर कहते हैं कि एकदम से कि तमीज से बात कर, तुझे बात करने की तमीज नहीं है। और उनके ऊपर जो है करण जोर से चिल्लाए प्रतीक के ऊपर। और शमिता बार बार ये कह रही थी कि तुम्हें जो है औरतों से बात करने की तमीज नहीं है। मतलब लग रहा था कि एक किस्म का विमेन कार्ड वहां पर खेला जा रहा है और कुछ कम जो है वो शमिता भी नहीं थी इस झगड़े में, वो भी बार बार मतलब उनके पास जा रही थी, उनसे दूर नहीं रह रही थी। तो फिर प्रतीक तो वो तो है ही, और साथ में प्रतीक को उन्होंने ये भी कह दिया कि तुम्हें दवाई लेने की जरूरत है, जिस पर प्रतीक ने कहा कि आप अगर डॉक्टर हैं तो आप दवाई दे दीजिए। और शमिता कहती है कि तुम्हें पहले दिन से ही मुझे लग रहा है कि तुम्हें दवाई की जरूरत है, तुम डॉक्टर को दिखाओ जाकर। और अरे गर्मा गर्मी बहुत ज्यादा बढ़ गई है और अभी ऐसा लग रहा है कि दो हिस्सों में जो है घर बंट रहा है, कुछ ऐसी चीजें सामने आ रही है, क्योंकि एक तरफ शमिता, दिव्या Milind Gaba, क्योंकि Milind Gaba फिलहाल अभी कुछ खास दिखाई नहीं दे रहे हैं। ये लोग एक तरफ होकर बातचीत कर रहे थे और बाहर जो है समझाने की कोशिश कर रहे थे निशांत उसको, प्रतीक को, लेकिन अभी कुछ कह नहीं सकते कि ये दो हिस्सों में डिवाइड होगा, कैसे होगा, क्या होगा और इनका जो है इनको रूल कौन करने वाला है, इनका कैप्टन कौन बनने वाला है, कैसे ग्रुप्स बनने वाले हैं या फिर ऐसे ही चलता रहेगा। अभी फिलहाल तो बहुत ज़्यादा मैसी सा सब कुछ हो रखा है, कुछ अभी समझ नहीं आ रहा है। आज का एपिसोड जो काट फाट के हम देखेंगे, देखते हैं उसमें क्या दिखाया जाता है और किस तरह से चीज़ें सामने आती हैं। बाकी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना कि किसको सपोर्ट आप कर रहे हो।